Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों, अगर हम आपसे ये सवाल पूछें कि इंडिया की मोस्ट प्रॉफिटेबल कंपनी कौन सी है, तो शायद आप में से अधिकतर लोग किसी न किसी प्राइवेट कंपनी का ही नाम लेंगे। लेकिन आप सभी के सारे जवाब गलत होंगे, क्योंकि इंडिया की मोस्ट प्रॉफिटेबल कंपनी कोई प्राइवेट कंपनी नहीं बल्कि एक पब्लिक सेक्टर की कंपनी है। हाँ, ये बात सच है कि अक्सर हम पब्लिक सेक्टर कंपनीज को इनएफिशिएंसी और लॉसेज जैसे एडजेक्टिव्स के साथ एसोसिएट करते हैं, लेकिन जब फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए बिजनेस टुडे ने स्टॉक मार्केट्स में लिस्टेड इंडिया की टॉप पच्चीस प्रॉफिटेबल कंपनीज की लिस्ट तैयार की, तो उसमें टॉप पर जिस कंपनी का नाम रखा गया वो थी पब्लिक सेक्टर कंपनी ONGC, यानी कि oil and natural gas corporation, जिसने इस टाइम पीरियड में चालीस हज़ार तीन सौ छह करोड़ का नेट प्रॉफिट दर्ज किया। दोस्तों, यही वजह है कि ONGC भारत की बारह महारत्न कंपनियों में भी शुमार है। मौजूदा समय में यह देश की सबसे बड़ी oil and natural gas company है। ये एक इंडियन मल्टीनेशनल क्रूड ऑयल और गैस कॉर्पोरेशन है, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में मौजूद है। साथ ही Indian oil and gas refining and marketing companies को सभी तरह के हाइड्रोकार्बन जैसे कि crude oil, natural gas, petrol, diesel, kerosene, naphtha और एल पी जी आदि सप्लाई करता है। और ये कह सकते हैं कि भारत के हाइड्रोकार्बन्स की गाथा को अकेले ONGC ने ही लिखा है। स्वागत है आप सभी का studyiq में। अनुराग पांडे नाम है हमारा और आज के इस वीडियो में हम ONGC की इसी सक्सेस स्टोरी को डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन आइए सबसे पहले ये जान लेते हैं कि कंपनीज को महारत्न का स्टेटस कैसे मिलता है। दोस्तों, वीडियो को कंटिन्यू करें उससे पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। दरअसल ias की तैयारी को अब और भी अफोर्डेबल एंड कॉम्प्रिहेंसिव बनाने के लिए studyiq आपके लिए लाया है P two I, that means prelims to interview program two thousand twenty four. दोस्तों, इसके जरिए आप प्रीलिम्स, मेंस एंड इंटरव्यू यानी upsc एग्जाम के तीनों स्टेज की तैयारी एक साथ कर सकते हैं। upsc सिलेबस को कंसीडर करते हुए इस बैच में आपको लाइव क्लासेस के through basic to advance cover कराया जाएगा। साथ ही mentorship, test series, crash course, notes और बुक्स, ये सब कुछ भी आपको इस बैच में मिल रहा है। C I S live prelims to interview two thousand twenty four batch को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं और आप अनुराग लाइव कूपन कोड का इस्तेमाल करते हैं तो इस बैच की टोटल फीस पैंतालीस हज़ार की बजाय आप इसे twenty nine thousand nine hundred ninety nine का अवेल कर सकते हैं। इस बैच से रिलेटेड अधिक जानकारी के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए कोर्स से रिलेटेड पी डी एफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, किसी भी कंपनी को महारत्न बनने के लिए सिक्स कंडीशंस को फुलफिल करना जरूरी होता है, जिसमें फर्स्ट है पहले से नवरत्न कंपनी स्टेटस प्राप्त होना चाहिए। सेकंड है स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड होना और सेबी रूल्स के according minimum public holding. Third है लास्ट थ्री इयर्स का average annual turnover twenty five thousand crore rupees से अधिक हो। फोर्थ है लास्ट थ्री इयर्स से average annual net worth fifteen thousand crore rupees से अधिक हो।
फिफ्थ है लास्ट थ्री इयर्स का average profit after tax five thousand crore से अधिक हो। और सिक्स्थ एंड लास्ट है विदेश में भी कंपनी के ऑपरेशंस होने चाहिए। देखा जाए तो ONGC इन सभी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करता है। साथ ही फॉर्च्यून की मोस्ट एडमायर्ड एनर्जी कंपनीज की सूची में शामिल होने वाला एकमात्र सार्वजनिक क्षेत्र की भारतीय कंपनी है और फोर्ब्स ग्लोबल टू थाउजेंड की लिस्ट में भी इसको two hundred twenty ninth rank मिली हुई है। आइए अब ये समझ लेते हैं कितनी बड़ी उपलब्धियां इस कंपनी ने कैसे हासिल की और देश के लिए इसका क्या योगदान रहा है। भारत की आज़ादी के समय तक बस दो कंपनीज ही ऑयल प्रोडक्शन का काम कर रही थी, जिनमें एक थी नॉर्थ ईस्ट में असम ऑयल कंपनी और दूसरी थी नॉर्थ वेस्ट में अटक ऑयल कंपनी। आज़ादी मिलने के बाद भी नाइनटीन फिफ्टी फाइव तक देश में हाइड्रोकार्बन इंडस्ट्री में एक्सप्लोरेशन का काम सिर्फ प्राइवेट कंपनीज ही कर रही थी और इनमें से ज्यादातर ने इंडिया को हाइड्रोकार्बन बैरन कंट्री कहकर नकार दिया था। फिर उस टाइम पंडित जवाहरलाल नेहरू की लीडरशिप में ONGC की स्थापना की गई। उन्होंने श्री केशव देव मालवीय में अपना विश्वास दिखाया, जिन्होंने नाइनटीन फिफ्टी फाइव में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के under oil and gas division के फॉर्म में ONGC की नींव रखी, जिसका मुख्य उद्देश्य देश के अलग अलग हिस्सों में oil and natural gas resource को एक्सप्लोर और डेवलप करने का था। देखा जाए तो कुछ महीनों बाद इसे oil and natural gas directorate में कन्वर्ट किया गया। उस टाइम पर यह Ministry of Natural Resources and Scientific Research के अंडर आता था। साथ ही उस समय डायरेक्टरेट की लिमिटेड फाइनेंशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेसिटी होने के कारण नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में इसे कमीशन और नाइनटीन फिफ्टी नाइन में इसे स्टैट्यूटरी स्टेटस दे दिया गया। दोस्तों, इसके अलावा इसे देश में पेट्रोलियम रिसोर्स को डेवलप करने और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को बनाने और बेचने की भी अथॉरिटी दे दी गई। आगे चलकर नाइनटीन नाइंटी फोर में कॉर्पोरेशन को कमीशन में बदल दिया गया और नाइनटीन नाइंटी सेवन में इसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा नवरत्न का स्टेटस प्राप्त हुआ, जो कि दो हज़ार दस में महारत्न में तब्दील हो गया। ONGC के फाउंडेशन के हिस्ट्री को समझने के बाद आइए एक नजर अब इसके एवोल्यूशन पर भी डाल लेते हैं। दोस्तों, ONGC ने देश के अपस्ट्रीम सेक्टर, जो कि काफी लिमिटेड था, उसमें कैपेसिटी एडिशनल का काम किया। इसने असम और कैम्बे बेसिन में नए रिसोर्स डिस्कवर किए और ईस्ट कोस्ट बेसिन में भी नए एरिया जोड़े। नाइनटीन सिक्सटी फाइव में ONGC विदेश की भी स्थापना की गई, जो देश के बाहर oil field exploration and production projects करता है। देखा जाए तो नाइनटीन सेवेंटीज़ में इसने समुद्र में स्थित बहुत बड़े ऑयल फील्ड बॉम्बे हाई की खोज की। साथ ही इसने वेस्टर्न एरियाज में भी ऑयल और गैस फील्ड्स को डिस्कवर किया। इस समय तक इसने फाइव बिलियन टन्स के हाइड्रोकार्बन्स की खोज कर ली थी और ONGC का सबसे महत्वपूर्ण काम ये माना जाता है कि इसने भारत को एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन में आत्मनिर्भर बनाया है। नाइनटीन एटी फोर में ONGC से अलग कर Gas Authority of India Limited यानी कि गेल को बनाया गया। देखा जाए तो दो हज़ार दस तक इस कंपनी ने सफलतापूर्वक कोल बेड मीथेन प्रोडक्शन भी चालू कर दिया। ONGC द्वारा दो हज़ार उन्नीस में बंगाल का पहला ऑयल एंड गैस रिजर्व भी डिस्कवर हुआ और दो हज़ार बाईस में विंध्य बेसिन को भी डिस्कवर किया गया।
साथ ही देश के एट में से सेवन बेसिन को ONGC ने ही खोजे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नवंबर दो हज़ार बाईस में ऑयल एंड गैस फील्ड्स में से K G D W N ninety eight by two deep water block, जो कि आंध्र प्रदेश में मौजूद है, उसे देश को समर्पित किया है। आज तक इसका कुल उत्पादन ten thousand four hundred twenty lakhs metric ton कच्चा तेल और seven hundred fifteen billion cubic metres natural gas का है। भारत की नई ओपन एकरेज लाइसेंसिंग पॉलिसी के सेवन राउंड की बिडिंग के बाद ONGC को एक सौ पैंतीस में से पैंतालीस एक्सप्लोरेशन ब्लॉक अवार्ड हुआ है। आज देश में प्रोड्यूस होने वाले नेचुरल गैस और ऑयल का सत्तर परसेंट से अधिक उत्पादन ONGC ही करता है। देखा जाए तो दो हज़ार सोलह में gas hydrate research and technology centre की स्थापना ONGC ने ही की थी, जिसके बाद ये नेशनल गैस हाइड्रेट प्रोग्राम में एक्टिव पार्टिसिपेंट बन गया। आंध्र प्रदेश के कृष्णा गोदावरी रीजन में बहुत ही अधिक मात्रा में हाइड्रेट रिजर्व्स भी मिले हैं। देखा जाए तो इस खोज से देश की एनर्जी सिक्योरिटी में भी मदद होगी और भविष्य में ये एनर्जी में सेल्फ सफिशिएंसी का सोर्स भी बन सकता है। भारत के बाहर पंद्रह कंट्रीज में इसके बत्तीस प्रोजेक्ट चल रहे हैं, जिनमें से प्रमुख हैं वियतनाम, सखालिन, कोलंबिया, वेनेजुएला और साउथ सूडान। आपको बताते चलें कि ONGC का पहला हाइड्रोकार्बन रेवेन्यू वियतनाम से मिला था। आज इस कंपनी में इकतीस हज़ार से अधिक लोग काम करते हैं और फोर्ब्स मैगजीन के मुताबिक ये दुनिया की टॉप दो हज़ार लार्जेस्ट कंपनीज में से एक है। दोस्तों, अगर ONGC के करंट स्केल ऑफ प्रोडक्शन की बात करें तो ये एक दिन में बारह पॉइंट छह लाख बैरल ऑयल के बराबर का उत्पादन करती है और भारत की रिफाइनिंग कैपेसिटी का लगभग पंद्रह परसेंट इसके पास है। ये भारत के पच्चीस हज़ार पाँच सौ किलोमीटर से अधिक लंबे पाइपलाइन को ओन और ऑपरेट करती है, जिसमें से चार हज़ार पाँच सौ किलोमीटर की पाइपलाइन समुद्र के नीचे भी है। देखा जाए तो फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस में इसका revenue one crore ten lakhs thirty four thousand five hundred forty lakhs crore rupees का था, जो कि फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार इक्कीस में sixty eight lakhs fourteen thousand one hundred ten lakhs crore rupees का था। साथ ही इसके प्रॉफिट्स भी फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस में forty lakhs thirty thousand five hundred seventy lakhs rupees थे, जो कि फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार इक्कीस में eleven lakhs twenty four thousand six hundred forty lakhs rupees थे। बदलते समय के साथ इस कंपनी की जिम्मेदारियां भी बदल गई हैं। भारत की एनर्जी रिक्वायरमेंट्स भविष्य में और बदलने वाली है और ऐसे समय पर ONGC एक क्रूशियल रोल निभा सकता है। देखा जाए तो बढ़ते एनवायरमेंटल पॉल्यूशन को ध्यान में रखते हुए जब सरकार ने बीस परसेंट बायोफ्यूल ब्लेंडिंग का टारगेट रखा था, उस टाइम भी ONGC के प्रयासों से उसे समय से पहले पूरा किया जा सका था। बढ़ती इकोनॉमी और उसके साथ ही बढ़ने वाली एनर्जी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के साथ ही दो हज़ार सत्तर तक जीरो एमिशन के टारगेट को पूरा करने के लिए भी इसका योगदान बहुत इंपॉर्टेंट होगा। ऑयल जैसे प्राइमरी सेक्टर में होने के कारण इसका फोकस एनर्जी सिक्योरिटी के साथ ही सस्टेनेबिलिटी पर भी होना बहुत जरूरी है।
देखा जाए तो ONGC ने दो हज़ार पच्चीस तक पाँच लाख स्क्वायर किलोमीटर को एरिया अंडर एक्टिव एक्सप्लोरेशन को लाने का प्लान किया है। साथ ही अपने प्रॉफिट में से सी एस आर के लिए इसने फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस में पैंतालीस हज़ार आठ सौ लैक्स रुपीस खर्च किए हैं, जिसका लाभ हेल्थ केयर, सफाई, शिक्षा, स्किल डेवलपमेंट और पर्यावरण संरक्षण जैसे क्षेत्रों को मिला है। असम के सिउ का फा हॉस्पिटल और सुपर थर्टी जैसे प्रोजेक्ट असम, श्रीनगर और त्रिपुरा में इसी के अंतर्गत निर्मित किए गए हैं। दोस्तों, इसके अलावा कोविड नाइनटीन के दूसरे वेव में कंपनी ने छह हज़ार ऑक्सीजन सिलेंडर्स और ग्यारह medical grade oxygen plants government hospitals में बनवाए थे। देखा जाए तो ONGC के सपोर्ट से देश के एट वेंडर्स ने सिर्फ देश को सत्तर हज़ार से अधिक ऑक्सीजन कंसंट्रेटर सप्लाई किए, बल्कि विदेशों में भी एक्सपोर्ट किया। साथ ही कंपनी का फोकस सस्टेनेबिलिटी गोल्स के ऊपर भी है। ONGC ने अपने उत्सर्जन यानी कि एमिशन को कम करने के लिए बहुत पहले से एक्शंस लेना शुरू कर दिया था। दोस्तों, O N G C U S environmental protection agency से टाई अप करने वाली पहली गैर अमेरिकन कंपनी थी। इसके अंतर्गत इसने उत्सर्जन संरक्षण यानी कि एमिशन सर्वेज के लिए इक्विपमेंट्स मंगवाए और अपने कर्मचारियों को स्किल ट्रेनिंग भी दी। समय के साथ ही ONGC ने अपने ऑफशोर इंस्टॉलेशंस पे सोलर पैनल लगवाने भी शुरू कर दिए थे। देखा जाए तो दो हज़ार आठ में इसने गुजरात के भुज में इक्यावन मेगावाट का सोलर प्लांट भी लगवाया था। साथ ही ONGC के पास दो हज़ार बीस तक एक सौ अठहत्तर मेगावाट की रिन्यूएबल एनर्जी की इंस्टॉल कैपेसिटी थी। साथ ही इसने थ्री सोलर थर्मल इंजन्स भी लगाए हैं, जो सोलर एनर्जी सेंटर गुरुग्राम में मौजूद है। आपको बताते चलें कि एनर्जी स्ट्रेटजी दो हज़ार चालीस के तहत ONGC का टारगेट है ऑयल एंड गैस की प्रोडक्शन को दोगुना करना, रेवेन्यूज को तीन गुना बढ़ाना और अपनी मार्केट कैपिटलाइजेशन को अभी के स्तर से फाइव टू सिक्स टाइम्स गुना अधिक करना। दोस्तों, ONGC के चैलेंजेस की बात करें तो आप ऊपर दिए गए प्रोडक्शन के ग्राफ से ये देख सकते हैं कि पिछले कुछ वर्षों में इसकी प्रोडक्शन कम हो गई है, लेकिन भारत की एनर्जी डिमांड्स पिछले कई दशकों से बढ़ रही है और भविष्य में भी इसके कम होने के कोई भी आसार नजर नहीं आते हैं। ऐसे में देखा जाए तो एक बहुत बड़ा चैलेंज है और इसका मुख्य कारण है समय के साथ ऑयल एंड गैस फील्ड्स में नेचुरल डिक्लाइन। इससे उबरने के लिए कंपनी में टेक्नोलॉजी पर और अधिक ध्यान दिया जा रहा है। साथ ही कंपनी ने अप्रैल दो हज़ार बाईस में सेवन बिलियन डॉलर इन्वेस्टमेंट की बात कही है। इनहेंस्ड ऑयल रिकवरी और इम्प्रूव्ड ऑयल रिकवरी के प्रोजेक्ट्स चालू किए जा चुके हैं। साथ ही मुंबई हाई में रत्न एंड are series और नॉर्थ ताप्ती फील्ड्स के डेवलपमेंट और दमन दीव में भी ऑयल और गैस प्रोडक्शन प्रोजेक्ट्स आने के बाद प्रोडक्शन बढ़ने की उम्मीद है। साथ ही कृष्णा गोदावरी बेसिन में भी गैस प्रोडक्शन स्टार्ट हो चुका है और धीरे धीरे इसकी कैपेसिटी भी बढ़ाने का प्लान है। इन सब के अलावा ऑनशोर और ऑफशोर इंस्टॉलेशंस पर भी ऑयल स्पिल होने के खतरे होते हैं, जो आसपास के वन्य जीवों के लिए खतरा है और इसके रिफाइनरी से भी कई तरह के हानिकारक वेस्ट प्रोडक्ट्स निकलते हैं, जो कि पर्यावरण के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं और इन सब का ध्यान भी कंपनी को हर वक्त रखना होता है। दोस्तों, ONGC से अदर PSUs क्या सीख सकते हैं? अगर इसकी बात करें तो ONGC की सक्सेस स्टोरी का कारण इसके समय के साथ बदलते रहना भी है। देश के एनर्जी सिक्योरिटी गोल्स को ध्यान में रखते हुए इसने कई सही कदम उठाए हैं और ऐसा इसलिए है क्योंकि इसका ध्यान एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन कैपेसिटी को बनाने पर था। इसीलिए अपने सभी डाउनस्ट्रीम बिजनेसेस को इसने एक्सपर्टाइज के अकॉर्डिंग अलग अलग कंपनीज में बांट दिया, जिनमें गेल यानी कि gas authority of India limited, O N G C Videsh, M R P L यानी कि Mangalore refinery and petrochemicals limited और एच पी सी एल यानी कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। देखा जाए तो इन सभी में से गेल को अलग कंपनी बना दिया गया है, लेकिन बाकी तीनों ONGC की सब्सिडियरी कंपनीज हैं। आपको बता दें कि गेल भारत के सबसे बड़े गैस नेचुरल गैस कंपनीज में से एक है। साथ ही एच पी सी एल भारत भर में गैस के चूल्हे और गाड़ियों को तेल और एरोप्लेन्स को एयर टर्बाइन फ्यूल यानी कि ए टी एफ सप्लाई करता है। एच पी सी एल भी भारत की एक और महारत्न कंपनी है और देश की दूसरी सबसे बड़ी पाइपलाइन ऑपरेटर है। इसके कई pipeline networks, aviation service stations, L P G bottling plants और डिस्ट्रीब्यूटरशिप देश भर में है। दोस्तों, एम आर पी एल की बात करें तो एम आर पी एल की रिफाइनिंग कैपेसिटी कई तरह के हाइड्रोकार्बन्स और कोक नाफ्ता की है। ये इंडस्ट्रियल ग्रेड पेट्रोकेमिकल सप्लाई करती है। वहीं ONGC विदेश की जिम्मेदारी भारत के बाहर विदेशों में ऑयल एक्सप्लोरेशन, डेवलपमेंट और प्रोडक्शन की है। साथ ही भारत के कई देशों के साथ रिलेशंस को एस्टैब्लिश करने में भी हेल्प करता है। ऐसे में सारे डेवलपमेंट इस बात की ओर इशारा करते हैं कि PSUs को अपनी कोर स्ट्रेंथ को डेवलप करने के साथ ही अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम की कैपेसिटी बिल्ड करनी चाहिए और साथ ही एक सही बिजनेस प्रैक्टिस भी है कि जब भी किसी स्पेशलाइज्ड पर्पज को अचीव करना हो तो अलग एंटिटी या फिर कंपनी बना दिया जाए। ऐसा करने से काफी सहूलियत होती है, साथ ही बिजनेस को एक नया और फोकस्ड अटेंशन मिलता है जो कि उसको सफलता दिला सकता है। देखा जाए तो ONGC के हाल के टेक्नोलॉजी के उपयोग से बाकी प्राइमरी सेक्टर की कंपनियां भी सीख ले सकती हैं। भारत में एमिशन कंट्रोल करने के लिए कदम उठाने वाली ये पहली कंपनियों में से एक थी। साथ ही इसने इंफ्रारेड कैमरास और एमिशन मेजरमेंट टूल्स जैसे कि वेंट बैग्स का इस्तेमाल करना दो हज़ार आठ से इसने शुरू कर दिया था। अपने ऑफशोर और ऑनशोर साइट्स पर कंपनी ने अपने ऑयल स्पिल्स को रोकने के लिए कई कदम उठाए हैं। ऐसी किसी भी सिचुएशन से बचने के लिए प्रिवेंटिव मेजर्स लेने के साथ ही ये अपने ऑयल स्पिल रिस्पॉन्स यूनिट्स और मल्टी सपोर्ट वेसल्स तैयार रखता है। साथ ही ऐसी सिचुएशन से निपटने के लिए इसने इंडियन कोस्ट गार्ड्स के साथ ही कई दूसरी कंपनीज के साथ भी टाई अप्स किए हैं। और दोस्तों, ये सारी बातें इस ओर इशारा करती हैं कि सार्वजनिक क्षेत्र में होते हुए भी कंपनीज टेक्नोलॉजी के एडॉप्शन में अग्रणी हो सकती हैं, जिसका लाभ कंपनी के साथ साथ देश को भी मिलता है। दोस्तों, ऐसे में हम देख सकते हैं कि एक कंपनी जिसे ऊर्जा के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता के लिए नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में डायरेक्टरेट के रूप में स्थापित किया गया था, वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरा करते हुए दो हज़ार तेईस में आज two lakhs eleven thousand crore rupees की कंपनी बन गई है और सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि विदेशों में भी एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन की कैपेसिटी रखती है।
और आज ONGC अपने अग्रणी प्रयासों से भारत की ऊर्जा सुरक्षा का प्रतिनिधित्व करती है। वैसे दोस्तों, ONGC की सक्सेस स्टोरी पर आपकी राय क्या है, हमें इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें।
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।